नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम हैजा रोग के बारे में चर्चा करेंगे। हैजा रोग क्या है, किस प्रकार का यह रोग है, जीवाणु जनित है या विषाणु जनित है या कवक जनित है, किस प्रकार का, इसको जानेंगे। साथ ही साथ इसके वाहक क्या हैं, कैसे संक्रमित होता है, इनका संक्रमण कैसे होता है और लक्षण इसके, बचाव, उपचार आदि के विषय में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलें हम हैजा रोग क्या है इसके बारे में जानते हैं। तो जैसा कि यहाँ दिख रहा है हैजा, तो हैजा है, हैजा रोग है जो क्या है, जीवाणु जनित रोग होता है। तो हैजा एक प्रकार का जीवाणु जनित रोग है। जीवाणु जनित रोग का मतलब है कि जीवाणुओं द्वारा यह फैलता है, तो जीवाणु द्वारा फैलता है। आगे तो इस जीवाणु द्वारा जो फैलता है तो इस जीवाणु का नाम क्या है या इस रोग का कारक क्या है, तो इस रोग का जो कारक है विब्रियो कोलेरी। तो जो हैजा रोग है उस रोग के जीवाणु का नाम क्या है, विब्रियो कोलेरी होता है। विब्रियो कोलेरी ये हैजा रोग के जीवाणु का नाम है। अब आगे आगे चलते हैं तो देखें ये वाहक, तो इस रोग का क्या वाहक है, अर्थात हैजा रोग का वाहक कौन होता है। तो वाहक है कि जो ये मक्खियाँ होती हैं, तो मक्खियाँ इसकी वाहक हैं। तो ये क्या करते हैं, खाद्य पदार्थों तथा जल तक पहुंचाती हैं। किसको पहुंचाती हैं, तो जो मक्खियां हैं वो विब्रियो कॉलरी नामक जीवाणुओं को कहाँ तक, खाद्य पदार्थों तक पहुंचाने का कार्य करती हैं। जैसे मल में या फिर जो पलटी की गई हो उस पर बैठ करके भोजन पर या खाद्य पदार्थों पर बैठती है तथा जल में, तो उनको क्या कर देती हैं, दूषित कर देती हैं। तो इस प्रकार से वहाँ से कहाँ आ जाता है, भोज्य पदार्थों पर आ जाता है। अब जब भोज्य पदार्थों में आ जाता है तो यह संक्रमण कैसे फैलाता है, तो देखें संक्रमण इसका कैसे होता है। अब जो मक्खियों ने उस भोज्य पदार्थों को दूषित किया, जल को दूषित किया है, तो उस जल को क्या करते हैं हम लोग, अगर उसे ग्रहण कर लेते हैं तो जो विब्रियो कॉलरी जीवाणु है वो हमारे शरीर के अंदर प्रवेश कर जाता है। तो इसका संक्रमण कैसे होता है, तो आपको पता है कि मक्खियाँ जब भोजन को दूषित करती हैं या उस पर बैठती हैं या जो दूषित जल होता है उसको अगर हम सेवन करते हैं, ग्रहण करते हैं, तो उससे हमारे शरीर में ये जो विब्रियो कॉलेरी है जीवाणु ये पहुंच जाता है। तो इस प्रकार से शरीर में पहुंच जाता है और हमें संक्रमण फैलाता है, हमारे शरीर के अंदर या संक्रमित कर देता है। अब अगर हमारे शरीर में पहुंचकर संक्रमण करता है तो इसके क्या लक्षण होते हैं इसको भी जानेंगे। तो देखें इसके जो लक्षण हैं, तो पहला है इसमें देखें इस रोग में रोगी को दस्त, उल्टी एवं ऐंठन होने लगती है। तो इस रोग में क्या होता है, दस्त लगती हैं और उल्टियाँ होती हैं और ऐंठन भी होने लगती है। तो इस रोग का ये क्या है, लक्षण हो जाता है। दूसरा लक्षण क्या है देखते हैं यहाँ। तो दूसरा लक्षण है जो, दूसरा लक्षण क्या है, तो यहाँ है शरीर में जल की कमी होने लगती है। तो जैसा कि हमें पता है जब दस्त या उल्टी लगेंगी तो उसमें क्या पानी बाहर शरीर से निकलता है, तो हमारे शरीर में क्या होगा, पानी की कमी होती है, समझ गए, तो पानी की कमी हो जाती है। अगला जो तीसरा लक्षण है वो शरीर के बाहर में कमी होने लगती है। तो जब हम कुछ खाते हैं तो पलटी होगी, पलटी या पानी जब, जब शरीर से बाहर निकलता है तो बाहर तो कम होगा ही, तो शरीर के बाहर में भी कमी आने लगती है। तो इस रोग का जो प्रमुख लक्षण वो क्या है, रोगी को दस्त और उल्टियाँ होने लगती हैं। तो ये जो दस्त और जो उल्टी है ये क्या है, ये इस रोग के प्रमुख लक्षण होते हैं। अब चलते हैं इसके बचाव क्या क्या है, इससे कैसे बचा जा सकता है। तो देखें हैजा रोग से बचने के लिए हमें जल को क्या करना चाहिए, उबाल कर पीना चाहिए। अगर हम जल को उबाल कर पीते हैं तो यदि जल में हैजा रोग के जो विब्रियो कॉलेरी है जीवाणु हैं वो क्या हो जाती हैं, उबालने से जल में नष्ट हो जाते हैं और, और हमारे शरीर में ये पहुंच नहीं पाते हैं, जिससे हम संक्रमण से बच जाते हैं। तो बचाव क्या है, पहला बचाव है कि जो जल पीते हैं हम उसको उबाल कर पीना चाहिए। अब है कि हैजा के टीके लगवाने चाहिए। तो हैजा से बचने के लिए हमें हैजा के टीके भी लगवाने चाहिए। अगला है <clears throat> कि देखें हैजा से बचने के लिए जो बासी व खुले भोज्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो बासी जो बासी सब्जी या रोटियां ये सब खाद्य पदार्थ हैं उनका प्रयोग नहीं करना चाहिए और जो खुले में जो भोज्य पदार्थ रखे रहते हैं उनका भी सेवन नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि खुले में जो भोज्य पदार्थ रखे रहेंगे तो उन पर मक्खियाँ बैठेंगी और मक्खियाँ बैठेंगी तो विब्रियो कॉलेरी को ला करके भोजन में छोड़ देती हैं, संक्रमित करेंगी तो उसको हम ग्रहण कर लेंगे तो इससे हम रोगीले हो जाएंगे। तो रोग से बचना है तो हमें भोज खुले भोज्य पदार्थों को नहीं खाना है, ढके हुए और ताज़े भोज्य पदार्थों का ही सेवन करना है।
आगे चलते हैं। तो आगे है जो इसके क्या है, उपचार है। तो उपचार क्या क्या है, तो उपचार को भी जान लेते हैं। तो देखें इसका उपचार क्या है, रोगी को जल व ओ आर एस का घोल पिलाना चाहिए। तो आपको जैसा कि पता है, बताया गया इसके लक्षण क्या है, इसमें पलटियाँ होती हैं और दस्त लगते हैं। जब पलटियाँ और दस्त होती हैं तो हमारे शरीर में डिहाइड्रेशन हो जाता है, जल की कमी हो जाती है। तो जल की कमी को पूरा करने के लिए जल और ओ आर एस घोल पिलाना चाहिए। आगे है आगे है कि हैजा रोग में जो अमृत धारा तथा नाइट्रो न्यूट्री न्यूग्रेटिन जो है, नाइट्रो न्यूग्रेटिन नामक अम्ल होता है, उसकी क्या है, उसकी पाँच से दस बूंदें जल में मिलाकर देने से रोगी को क्या होता है, लाभ पहुंचता है। तो क्या अमृत धारा और नाइट्रो न्यूट्रे न्यूग्रेटिन जो ये है अम्ल है, इसका प्रयोग किया जाता है। नाइट्रो न्यूग्रेटिन अम्ल की जो पाँच से दस बूंदें जल में मिलाकर देने से रोगी को लाभ होता है। तो हमने जो हैजा रोग है इसके बारे में जाना। तो हैजा रोग के बारे में क्या क्या जाना कि हैजा रोग एक जीवाणु जनित रोग है, जिसका जो जीवाणु का नाम क्या है, विब्रियो कॉलेरी होता है। इस वाहक क्या है, तो मक्खियाँ होती हैं। और संक्रमण कैसे होता है, तो भोज दूषित भोज्य पदार्थों को ग्रहण करने से संक्रमण होता है। तो लक्षण, वीडियो आदि चीज़ें हमने इसमें जानी। तो आज के वीडियो में इतना ही।